गुजरात का पतंग नई ने उचाईयों को बार करता का रहा है विकास के नई शितियों को हम्चूर है वाजरा इन गुजरात ये शब्द नहीं ये जीमन का हिस्टा बन देया है साबरमती के तट पर मनाया जा रहा है ये पतों वो सब वाइबरेन गुजरात का मुख्य आकर्शन है ये गुजरात की तरक्की का जश्न है लोगों की महनत और इमानदारी रंग लाई है जिस साबरमती के तट पर ये कारेक्रम हो रहा है वो खुद एक बहुत बड़ी योजना का हिस्सा है ये खुदसूरत पर्यटन स्थल आगे चलकर सारे देश के शहरी विकास के लिए एक जबरदक्त मिसाल कायम करेगा यहां का वॉलिटी ओफ लाई यहां का यह एक चार ऑज़ पिटेंशियल है यहां पर इंजिनिरीरिंग कॉलेज गड़ेज जो बन रही है अब रहा गुजरात अब हिंदुस्तान के बाकी राज्यों को काफी पीछे चोड़ चुका है. गुजरात की आर्थिक तरक्की की तुलना अब दुनिया के बड़े बड़े देशों से कीटाती है. कि अब गजरात की अ को अ and so it plays a very important part of that global impact of Indian business. I live in Antwerp, which is a large Gujarati business community, mainly in the diamond sector, also in shipping. And I'm not very close to them, but I do interact with them. And you see, they nowadays have a very positive impression of Gujarat's economic performance. And they do give credit to Narendra Modi for that. One element, for example, is his apparent incorruptibility. Pashchim Bangal and Haryana, like the rules of Gujarat, there is no doubt about Gujarat in the United States. Gaspians Daniel Đi Narendra Modi 5-800 km 2-800 km The meaning of Gujarat S stands for spirituality, E stands for entrepreneurship and GED stands for dream. देखे गुजरात में बहुत बड़ा अड्वांटेज यह है कि एक पोर्ट बेस स्टेट है, यहां की कोस्ट लाइन इतनी बड़ी है और यहां पे ग्यास की अवेलिबिल्टी है तो यहां पे पावर जेनरेशन में तो हमेशा कॉंपटिटिवनेस रहेगी और बाकी रकम से भ मैनुफैक्ट्रिंग है तो एंजिनियरिंग में गुजरात का स्टेंग्थ है राजकोट है बरोडा है अम्दबद है जामनगर है इन सब सिटीज में काफी एंजिनियरिंग प्रोड़क्स बनते हैं और सर्विसेज मिलती हैं तो दिस मेक्सिट इजी फॉर डज कंपनी उसक हां गुजरात में मिलता है उनको हमारिया पीपाव आउसे जैपूर तब गुड्स टांस्पोर्टेशन के लिए डबल देकर ट्रेन हमने पारम किये हैं और हम इसको पीपाव आउसे पंजाब तर ले जाना है अब कलको ना कर सकते हैं टांस्पोर्टेशन में कितनी बड़ा है रानी की बात है कि देश में बंग पड़ी आधी स्माल स्केल इंडस्री अकेले पश्चिम बंगान में मौझूद है लेकिन गुजरात में लगू अद्योग तेजी से बढ़ रहे हैं In the last 5 years there has been an edition of zeros 70000 units in the small-scale section today, the number of small-scale units in Gujarat stand 3 lakh and 12 thousand units and an all-time high record This state is one of the most progressive states in the country it is the fastest growing देश में हर्ताल और लॉकाउट की वज़ा से साल भर में दो करोड 33 लाक मैंडेस का नुकसान हो जाता है और तलग है कि इसमें से साख्ष प्रतिशत मैंडेस का नुकसान केवल पश्चिम बंगाल में होता है लेकिन गुजरात में मजदूरों और मैनेजमेंट के बीच संबन मदूर रहते हैं यही गुजरात की खुशाली का राज है Reliance has been operating in Gujarat and we have not lost one single mandate of work because of any labor issue I believe Gujarat is vibrant because it has a heavy mix of three factors it is fortunate to have at its helm very dynamic leadership provided by the Honorable Chief Minister very high quality of governance and it espouses a true spirit of partnership between industry and government भारत में सबसे ज़्यादा कपास गुजरात पैदा करता है देश के 24% केमिकल्स, 25% कपड़ा, 45% दवाईयां और 72% हीरे जावारात गुजरात में तयार किये जाते हैं तो लोग यही कहते हैं कि पब्लिक पार्टिसिपेशन गुजरात में अतियंत अधिक्तम है क्योंकि जो रिजल्स आ रहे हैं उसके अनुसार लोगों में उच्सा बढ़ती है जब तक उच्सा नहीं बढ़ेगी पब्लिक पार्टिसिपेशन नहीं होगे जब पार्टिसपेशन नहीं होगे हैं